आप इस पर यकीन करेंगे कि haryana में पेड़ों को पेंशन देने की तैयारी है। पेड़ों की ये पेंशन जमीन मालिकों को मिलने वाली है, जिनकी जमीन पर 75 साल से ज्यादा पुराने पेड़ स्वस्थ खड़े हुए हैं। क्या है haryana सरकार की पेड़ों को पेंशन देने वाली ये योजना, जानना जरूरी है। जानकारी दे रहे हैं total news associate editor doctor Mahesh Kumar.
क्या आप इस पर यकीन करेंगे कि haryana की मनोहर सरकार पेड़ों के लिए भी पेंशन लागू कर चुकी है? जी हां, haryana के क्षेत्र में ऐसे पेड़ जिन्हें 75 साल से ज्यादा का वक्त बीत चुका है, ऐसे पेड़ों के लिए पेंशन haryana की मनोहर सरकार की तरफ से लागू कर दी गई है। दो हजार पांच सौ रुपए सालाना ये पैसा किसान को दिया जाएगा, यानी उस मालिक को दिया जाएगा जिसकी जमीन पर ये पेड़ लगे हैं। 75 साल से ज्यादा की उम्र के तमाम पेड़ों के आवेदन haryana की मनोहर सरकार की तरफ से मांगे गए थे और हिसार जिले के लिए भी ऐसे आवेदन सामने आ चुके हैं। एक पूरी कमेटी का गठन यहां पर कर दिया गया है जो ये सुनिश्चित करेगी कि 75 साल से ज्यादा की उम्र के पेड़ों की पूरी तरह देखरेख की जाए और उनके लिए पेंशन लागू कर दी जाए। किस तरह की कमेटी बनी है ये जानने की हम कोशिश करेंगे। डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर हिसार इस वक्त हमारे साथ बने हुए। सर, मुझे ये बताइए कि ये पेंशन योजना क्या है? ये पेंशन योजना
ये पेड़ की जो पेड़ हमारी निस्वार्थ सेवा करते हैं, निःशुल्क सेवा करते हैं, सरकार ने बड़ा अच्छा कदम उठाया है क्योंकि इनको भी मान सम्मान चाहिए, इनकी देख रेख प्रॉपर हो, उसके लिए सरकार ने ये कदम उठाया है ताकि इसकी देख रेख करके इतने सालों से हमारी निःशुल्क सेवा कर रहा है ताकि बड़े अच्छी तरह पनपे, इसीलिए स्कीम बनाई गई है।
हम्म। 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 सर, मुझे स्कीम के जरा नियम बता दीजिए कि किस तरीके से आवेदन किए गए हैं और कौन से ऐसे पेड़ हैं जिनके लिए पेंशन लागू कर दी जाएगी।
हर तरह के पेड़ लेंगे हम, दो तरह के पेड़ छोड़कर सफ़ेदा और पॉपुलर नहीं लेंगे क्योंकि उनकी आयु इतनी ज़्यादा नहीं होती।
हम्म।
और पब्लिक को हमने आपके पेपर के माध्यम से, अन्य माध्यमों से मुनादी करवा के उनको बताया गया। हमारे स्टाफ ने भी सर्वे किया, पब्लिक को अवेयरनेस की कैंप किए, गांव में जा जा के बताया, तो उन्होंने अपनी अपनी एप्लीकेशनें दी। हमारे यहाँ लगभग सवा तीन सौ एप्लीकेशन आई है। उसके बारे में कमेटी बनी है, वो वेरीफाई कर रही है। अब जो स्वस्थ पेड़ होगा और जिसके कागजात पूरे होंगे उसी को पेंशन दी जाएगी।
हम्म। चलिए मुझे ये और बताइए कि ये जो आपके खेत में ये पेड़ खड़ा है, कितना पुराना ये खेत है, कितना पुराना ये पेड़ है?
ये पेड़ सौ से फालतू ही है, सौ सौ साल से ज्यादा ही है।
हम्म, सौ साल से ज्यादा का वक्त इसे बीत चुका है, तो कैसे सुनिश्चित करते हैं?
ये मेरे दादा परदादा का लगाया हुआ है, यहाँ जोड़ी हुआ कर दी कोई टाइम में।
हम्म। आपके दादा के वक्त भी था, आपके परदादा के वक्त भी था, और इसी आधार पर आप ये कह रहे हैं कि 100 साल से ज्यादा का 103 साल इस पेड़ को।
हाँ हाँ जी, मेरे मेरे पिताजी के पास भी है। साठ साठ बासठ साल की मेरी उम्र हो रही है, मतलब तो देखो मेरा बाप क्या करता, बोले मैं सो देखे यह कब का पता नहीं, दादा परदादा का लगाया है।
हम्म। हम्म। तो haryana सरकार की तरफ से पेंशन पेड़ों के लिए लागू कर दी गई है, कैसे देखते हैं इस फैसले को?
पैसे कैसे दे दे, इसकी सेवा हम लगा देंगे, या haryana सरकार देगी तो नहीं देगी तो हम सेवा कर रहे हैं इनकी, कोई दिक्कत नहीं।
हम्म, पेड़ों की सेवा आप कर रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट पंचायत ऑफिसर भी इस वक्त हमारे साथ बने हो। सर, मुझे ये बताइए कि पेड़ों की पेंशन सुनने में तो बड़ी हैरानी सी होती है, लेकिन ये हैरान, हैरानी अब खत्म हो चुकी है। haryana की मनोहर सरकार पिचहत्तर साल से ज्यादा की उम्र के पेड़ों के लिए पेंशन लागू कर चुकी है। किस तरीके से आप इसे लागू अपने जिले में करवा रहे हैं?
ऐसा है जी, हमने सारे जो है जिले के अंदर मुनादी करवा दी और उससे जो जितने भी जो लोगों के निजी जगह के अंदर, पंचायत की जगह के अंदर और सार्वजनिक संस्था जैसे गौशाला वगैरह हैं, जो पिछहत्तर साल से अधिक के पेड़ हैं, वो आवेदन मांगे हैं और लगभग सवा तीन सौ के आसपास आवेदन आ चुके हैं। और इसमें haryana सरकार ने कमेटी गठित कर रखी है, जिसमें चेयरमैन डीएफओ साहब हैं, डिस साहब का प्रतिनिधि मैं हूं और मेरे को खुद को मेंबर है तो मेरा भी एक प्रतिनिधि है और रेंजर हैं संबंधित और अपने बायोडाइवर्सिटी कमेटी है उसमें से भी एक मेंबर है। और ये सारे हम जो है जो स्वस्थ पेड़ हैं और पिछहत्तर साल से अधिक के हैं और इनके संरक्षण के लिए ही ये जो है स्कीम बड़ी अच्छी स्कीम है ये। और इससे लोगों के अंदर पर्यावरण के प्रति भी, पेड़ों के प्रति भी जो जागृति होगी और जो है अधिक से अधिक लोग पेड़ भी लगाएंगे और जो पेड़ हमें ऑक्सीजन दे रहे हैं, सेवा कर रहे हैं, छाया दे रहे हैं, इनकी भी जो है इससे कहीं न कहीं कदर और ज्यादा बढ़ेगी। बड़ा अच्छा निर्णय।
चलिए, मुझे ये बताइए कि कितनी रकम पेंशन के रूप में मिलेगी और इस पेंशन की रकम का इस्तेमाल किस तरीके से करना होगा?
ढाई हजार रुपये वार्षिक पेंशन मिलेगी और इस पेंशन को जो है पेड़ का जो निजी मालिक है या पंचायत है, पेड़ की प्रोटेक्शन के लिए, रख रखाव के लिए ही प्रयोग की जाएगी।
चलिए, कुदरत के साथ और ज्यादा नजदीकी रिश्ता haryana की मनोहर सरकार की तरफ से कायम करने का जो एक तरीका है वो यहाँ पर इख्तियार किया गया है। बिल्कुल पेड़ों के लिए पेंशन haryana की मनोहर सरकार की तरफ से लागू कर दी गई है और ये रकम पेड़ की देख रेख पर ही खर्च करनी होगी। सोगी कमल के साथ doctor Mahesh Kumar, total news, Hisar.